Hey guys welcome to MyOnlineCA मेरा नाम है देव। सो गाइस आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं एलआईसी के आईपीओ के Subscription Status के बारे में, प्लस राइट now उसका जीएमपी क्या चल रहा है क्योंकि आज लास्ट डे है, प्लस किन को अलॉटमेंट हुआ है, कैसे अगर आपको अलॉटमेंट हुआ भी है तो कैसे आपको अपना स्टेटस चेक करना है, और जिनको भी अलॉटमेंट नहीं हुआ तो वो अपना रिफंड यहाँ पे कैसे क्लेम कर सकते हैं या उनको रिफंड कैसे मिलेगा, सारी चीज़ें बताऊंगा आपको एक ही वीडियो के अंदर, तो पूरा वीडियो जरूर देखिएगा। गाइस यहाँ पे हूँ मैं एनएसई की वेबसाइट के ऊपर और अभी हो चुके हैं चार बीस। यहाँ पे मैं इसको सिंपली रिफ्रेश करता हूँ और यहाँ पे करता हूँ कंसोलिडेटेड डेटा। तो आप मेरी स्क्रीन के सामने देख सकते हैं यहाँ पे 2.91x से एलआईसी का जो आईपीओ है वो ओवर सब्सक्राइब हो चुका है। जी हाँ, तो अगर मैं डे वाइज बात करूँ तो स्टार्टिंग के अंदर जो है पॉलिसी होल्डर और जो रिटेल कैटेगरी है वो तो ऑलरेडी ओवर सब्सक्राइब हो चुके थे। बाकी जो क्यूआईबी की कैटेगरी है लास्ट डे के अंदर इन लोगों ने धमाल मचा दिया। जी हाँ, तो 2.83x से भी ये ज़्यादा इंक्रीज हुआ है। बैंक्स ने, फॉरेन इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर्स ने, साथ में म्यूचुअल फंड्स जो होते हैं हाउसेस, उन सभी ने यहाँ पे दबा के पैसा जो है डाला है लास्ट डे के ऊपर। तो गाइस आप कह सकते हैं एलआईसी का जो आईपीओ डेफिनेटली यहाँ पे सक्सेसफुल हुआ है, 2.91x से यहाँ पे इंक्रीज हो चुका है। सो गाइस आप में से अगर किसी ने यहाँ पे रिटेल कैटेगरी के अंदर पैसा लगा रखा है तो रिटेल कैटेगरी भी ऑलरेडी 1.95x से यहाँ पे ओवर सब्सक्राइब है। तो यहाँ पे आपको जो शेयर अलॉटमेंट होगा वो बेसिकली यहाँ पे आप कह सकते हैं लकी ड्रॉ बेसिस पे आपको निकलेगा, उसी के ऊपर आपको अलॉटमेंट होगा। इसके अलावा जो एम्प्लॉयज़ की कैटेगरी है, जो पॉलिसी होल्डर वाली कैटेगरी है, वहाँ पे भी जो प्रोपोर्शनेट और जो लकी ड्रॉ बेसिस पे, जैसे रैंडमली बेसिस पे जो अलॉटमेंट होता है किसी भी आईपीओ के अंदर, वैसे ही यहाँ पे एलआईसी के आईपीओ के अंदर भी आपको वही चीजें देखने को मिलेगी। इसके अलावा गाइस अगर मैं जीएमपी की बात करूं, जीएमपी यानी ग्रे मार्केट प्रीमियम, तो अभी राइट now ये 30 से 40 रुपए के बीच में ट्रेड कर रहा है। लास्ट डे है और क्यूआईबी ने यहाँ पे अपना इंटरेस्ट दिखाया है, इसलिए यहाँ पे जीएमपी भी इंक्रीज हुआ है। तो गाइस आप यहाँ पे फोर टू सिक्स परसेंट का लिस्टिंग गेन जो है एक्सपेक्ट कर सकते हैं अपने शेयर अलॉटमेंट के ऊपर। गाइस बात करते हैं कि अलॉटमेंट कब होने वाला है, तो देखिए आज है 9 तारीख, 10 तारीख को एक दिन का गैप लेगा ये, उसके बाद में 11 तारीख को जो है शेयर अलॉटमेंट का प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। तो जिसको भी अलॉटमेंट हुआ है वो दो तरीकों से यहाँ पे चेकआउट कर सकता है। पहली जो वेबसाइट है वो है KFintech की, क्योंकि KFintech यहाँ पे एलआईसी का रजिस्ट्रार है। तो यहाँ पे आप स्क्रीन के सामने देख सकते हैं, ये लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो अभी यहाँ पे LIC IPO coming soon का ऑप्शन आ रहा है, लेकिन जल्दी ये कल नहीं और परसों यहाँ पे एक्टिवेट हो जाएगा। तो चलिए बात करता हूँ कि आपको KFintech पे कैसे चेकआउट करना है। फॉर एन एग्जाम्पल जैसे यहाँ पे मैं एडविलिस हाउसिंग फाइनेंस का एक एनसीडी उठा लेता हूँ। उसके बाद में गाइस सिंपली आपको थर्ड ऑप्शन चूज करना है पैन, अपना सिंपली पैन नंबर डालिए। सो गाइस यहाँ पे कैप्चा कोड डालने के बाद में सिंपली जैसे आप सबमिट बटन के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अगर आपको अलॉटमेंट हुआ है तो यहाँ पे मैसेज आ जाता है आपके सामने, कॉन्ग्रेचुलेशन you have be allotment, और आपको जितने भी यहाँ पे लॉट या फिर शेयर जो इशू हो रखे होंगे आपकी एप्लीकेशन के अगेंस्ट में वो आपको यहाँ पे दिखाई देगा। अगर let suppose यहाँ पे आपको ऐसा मैसेज नहीं दिखाई देता और यहाँ पे क्लियरली ये बोलता है कि आपको कोई भी शेयर अलॉटमेंट नहीं हुआ है, तो जल्दी आपका रिफंड भी यहाँ पे इशू हो जाता है। इसके अलावा जो दूसरी वेबसाइट है वो है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की, ये लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। यहाँ पे आपको सिंपली इक्विटी सेलेक्ट करना है, एप्लीकेशन के अंदर life insurance corporation of India select करना है, आपको अपनी ऑब्वियसली बात है एप्लीकेशन नंबर याद नहीं होगी तो सिंपली आप अपना पैन नंबर डाल के अपना स्टेटस चेकआउट कर सकते हैं। अब गाइस बात करते हैं यहाँ पे रिफंड प्रोसीडिंग की, जिनको भी यहाँ पे अगर आईपीओ अलॉट नहीं हुआ है, शेयर अलॉट नहीं हुए, तो उस केस में आपके जो रिफंड्स है वो तेरह तारीख से यहाँ पे इश्यू होना स्टार्ट हो जाएंगे। मतलब सिंपली अगर आपने यूपीआई मैंडेट करा रखा है तो आपका जो ब्लॉक हो रखा है अमाउंट वो बेसिकली यहाँ पे अनब्लॉक हो जाएगा। Even as per the KFintech website भी यहाँ पे within the four working days के अंदर ये सारी प्रोसीडिंग खत्म हो जाती है। स्टिल अगर आपकी मान लीजिए अनब्लॉक नहीं होता तो इन लोगों ने यहाँ पे कुछ सपोर्ट के नंबर दे रखे है, ईमेल आईडी दे रखी है, आप इनको यहाँ पे कांटेक्ट कर सकते हैं जिससे आपका जो ब्लॉकिंग अमाउंट है वो यहाँ पे अनब्लॉक हो सके। इसके अलावा इस लिस्टिंग डे के ऊपर क्या स्ट्रैटेजी रहेगी, आपको होल्ड करना चाहिए, सेल आउट करना चाहिए, तो इसके लिए प्लीज हमारा जो Investment Channel है वेल्थ देखो उसको जरूर सब्सक्राइब कीजिए। वहां पे मैं डेली बेसिस पे आईपीओ से रिलेटेड अपडेट्स डालता रहता हूँ। Thank you guys, thank you very much.